अगर आप सब को याद हो तो शारुक खान को भी एक दो बारी interrogate कर दिया गया है यहाँ अमेरिका के अंदर Hi guys, मैं हूँ Amita और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल FitLife by Amita पे कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होगे तो आज की इस वीडियो में मैं आप सब को ये बताने वाली हूँ कि आप सब अपना immigration कैसे clear कर सकते हो जब आप USA के अंदर आते हो तो तो मैं आप लोगों को questions बताऊंगी जो immigration officer आप से पूछने वाला है या पूछता है और साथ में मैं आप लोगों को tips and tricks दोंगी जिससे कि आपका interrogation ना हो immigration के दोरान यहां अमेरिका में बहुत important वीडियो होने वाली है ये उन सब के लिए जो भी अमेरिका आना चाहते हैं और सी भी वीजा पे अगर आप आ रहे हो अमेरिका तो ये सारे tips and tricks आपको बहुत ज्यादा help करेंगे चलिए बिन टाइम वेस्ट किये हुए इस वीडियो के शुरुआत करते हैं और आप लोगों को मैं बताती हूँ कि जब आप अमेरिका आते हो तो कैसे questions पूछे जाते हैं immigration के दौरान और ये भी बताऊंगी कि अगर आपको English नहीं आती तो आप कैसे immigration क्लियर कर सकते हो यहां अमेरिका के अंदर आके तो चलिए सबसे पहले आप लोगों को common questions मैं बता दूँ कि कौन-कौन से पूछे जाते हैं यहां अमेरिका में immigration के दौरान और especially आज के जो questions मैं cover कर रही हूँ वो tourist visa ये business visa वालो के लिए है वैसे तो यह सारे questions सब पे apply होंगे आप ली केबल होंगे बट कुछ visa पे कुछ अलग तरह के questions भी पूछे जाते हैं additional questions पूछे जाते हैं पर आज के जो भी मैं questions बताऊंगी यह mostly सारे visa पे आप ली केबल है तो ध्यान से देखिए यह पूरी वीडियो आप लोगों को काफी मदद मिलेगी और guys साथ में मैं Instagram पे भी काफी active हूँ तो अगर आप सब मुझे Instagram पे follow करना चाहें तो मेरी ID है fitlife by Amita आप सब मुझे Instagram पे जाके follow कर सकते हैं जैसे ही आप अमेरिका में airport के अंदर land करते हो business visa पे अमेरिका के अंदर आते हो तो जो immigration officer होता है वो आप से सबसे पहला सवाल पूछता है कि do you have return tickets तो उसके लिए जरूरी क्या है कि आपको अपने पास return ticket की copy यानि कि उसका एक extra copy लेके ही आना है और जैसे वो ये सवाल पूछता है आप बोलो yes I have और आप वो copy फटाक से उसे दिखा दो और बहुत बार ऐसा होता है कि जिन भी travel agent से आप book करते हो ticket वो लोग कहते हैं नहीं एक time का ले लो एक side का ले लो और बाद में वहां से आप दूसरे side का ले लेना तो ऐसी गलती कभी भी मत करना especially जब आप tourist या business visa पे आ रहे हो क्योंकि अगर आपके पास return ticket नहीं हुआ यहां immigration के time पे तो बहुत बड़ी problem की बात है आपको तुरत के तुरत डिपोर्ट किया जा सकता है यहां अमेरिका से तो यह गलती कभी भी मत करना जब ही भी आप अमेरिका आउट टूरिस्ट या business visa पे return ticket के साथ आना और उसकी copy लेके आना अब दूसरे सवाल की और बढ़ते हैं तो दूसरा सवाल काफी commonly पूछा जाता है How long are you gonna stay here? तो उसमें आपको सारी सही सही information देनी है आप कितने दिनों के लिए यहां अमेरिका में रहने वाले हो यह उस officer को आपको बताना है और note करने वाली बात यह है guys यहां immigration clear करने के लिए कि आपको सब कुछ सच सच बताना है और इस बात को मैं बहुत seriously कह रही हूँ कि आपको immigration officer को बिल्कुल भी जूट नहीं बोलना है आप यह मत समझना कि उसे कुछ नहीं पता क्योंकि उसे आपके बारे में सब कुछ पता है जब आप DS-160 form भरते हो तो उसमें आपकी सारे details होती है तो यहां पे यह सारे question पूछ के बस वो जानने की कोशिश कर रहा होता है कि आप कितना जूट बोल रहे हो और कितना सच तो यह गलती कभी मत करना जूट बोलने की वरना आप वहीं से वहीं डिपोर्ट हो जाओगे वापिस जिस भी country से आए हो वहाँ चले जाओगे तीसरा question पूछा जाता है what is the purpose of your visit यानि की वो जानना चाहते हैं कि आप अमेरिका क्यों आए हो तो यहाँ पे भी आपको सच बताना है और अगर आप tourist visa पे आए हो घूमने के purpose से आए हो तो आप बताओ हाँ मैं घूमने के purpose से आया हूँ इतने दिन का plan है मेरा या अगर आप business visa पे आए हो आपको किसी company ने बुलाया है तो आप उसके बारे में बताओ तो जो भी है सच बताओ अगर आप किसी medical purpose से आया हो यहाँ तो आप वो बताओ कि हाँ मैं medical purpose से इतने दिनों के लिए आया हूँ और इतने दिनों के लिए stay करने वाला हूँ चौथा question पूछा जा सकता है कि what is your occupation? वो यह जाना चाहते हैं कि आप क्या करते हो अपने living के लिए यानि कि आप कौन सी job करते हो तो अगें आप वो DS-160 form में भरते ही हो कि हाँ आपकी जो नौकरी होती है या जो भी business वेगरा होता है आप भरते हो उसके बारे में जो भी आपने DS-160 form में भरा है आपको same answer यहाँ immigration officer को देना है और बताना है कि हाँ मैं यह करता हूँ यह यह मेरा business है यह मेरी job है अगला question यह हो सकता है वो पूछ सकते हैं do you have any relatives here तो वो again जाना चाहते हैं कि क्या आपका यह जो travel है किसी relative ने sponsor किया है खुद से आए हो क्या से आए हो आपके बारे में basically जानकारी लेना चाहते हैं तो again अगर आपने declare किया है DS-160 form में कि मेरे कोई relative है अमेरिका में तो आप वही बताओ कोई problem नहीं है पर हाँ सच बताओ पर अगर आपने वहाँ mention नहीं किया है अपने relative के बारे में तो कोशिच करें कि उसे ना बोले वहाँ पर बस बोले नहीं है जो भी आपने DS-160 form में जानकारी दी है, information डाला है वही आपको यहाँ immigration officer को बताना होगा के बाद अगला सवाल हो सकता है What are the things are you carrying? So basically वह यह जाना चाहते हैं कि आप कुछ illegal समान तो नहीं ला रहें अपने बैक के अंदर दूसरी कंट्री से या फिर आप uncooked items तो नहीं ला रहे हो क्योंकि यहाँ आपका बैक भी खुल सकता है और वो चेक भी कर सकते हैं कि आपके बैक के अंदर क्या है So ऐसी कुछ भी चीज़े ना लाएं जो कि allowed नहीं है अगला एक बहुत ही important question है जो कि mostly पूछा जाता है वो यह है कि do you have any plan to work here? So अगर आप tourist या business visa पे यहाँ आ रहे हो और अगर यह सवाल आपसे पूछा जाता है तो इसका मतलब यह है कि वो देखना चाहते हैं कि क्या आपके plans हैं अमेरिका में रहके job करने के, काम करने का तो इसमें आपको clearly कहना है no मैं घूमने के purpose से आया हूँ या जो भी आपका purpose है आप वो बताएं आप ये ना बताएं कि मैं यहाँ आके job करने वाला हूँ या मैं कुछ business करने वाला हूँ वो ना करें आसी गलती मत करना क्योंकि ये बहुत important question है वो जानना चाहते हैं कि आप अमेरिका के अंदर आके बसने की कोशिश तो नहीं कर रहे हैं तो clearly आप कहना नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला हूँ अगला question ये हो सकता है कि वो पूछें where will you stay वो ये जानना चाहते हैं कि जितने भी दिन के लिए आप अमेरिका में आए हो आपके पास hotels की booking है अगर आप tourist visa पे आए हो तो या फिर आपके कोई relatives हैं तो जो भी है आप सच बताओ अगर आप tourist visa पे आए हो तो जरूरी है कि आप अपने hotels book करके यहां आँ उतने दिनों के लिए या अगर आप किसी relative के आँ आ रहे हो तो ये बता दो कि हाँ ये मेरे relative है और इनका address ये है और मैं यहां stay करने वाला हूँ इतने दिनों के लिए क्योंकि अगर आप ऐसा दिखाते हो कि मुझे नहीं पता मैं कहां stay करने वाला हूँ तो आप ये लिए problem create हो सकती है आप ऐसा ना करें आपको बताना है कि हाँ मैं यहां stay करने वाला हूँ और मेरे relative है यहां तो मैं उनके साथ stay कर सकता हूँ तो ऐसा कुछ आप आंसर दें और सच बताएं अगला एक बहुत important question है guys वो ये पूछ सकते हैं कि who is paying for your expenses so basically कई बार होता है कि tourist visa पे आप parents को बुलाते हो या अपने relatives को बुलाते हो तो वो ये जानना चाहते हैं कि आपका जो ये पूरा खर्चा है traveling का, रहने का वो कौन पे कर रहा है तो again आपको सच बताना है जो भी अगर आप खुद से पे कर रहे हो खुद से आपने सारी tickets बुक की है सब कुछ किया है तो आप अपना नाम लीजे कि हाँ मैंने ही बुक किया है मेरी ये job है, मेरा ये income है और अगर नहीं अगर आप किसी पे dependent होके आ रहे हो यानि कि आपके किसी relative ने sponsor किया है या आपके ममी पापा ने sponsor किया है तो आप वो ही बताओ मेरी tickets विगरा मेरे relative ने बुक किया है तो आप सच बताओ आपने अगर खुझ से बुक किया तो वो भी बता सकते हो कोई problem नहीं है बस guys, note करने वाली बात ये है कि आपको सच बताना है immigration officer को जूट बोलना बिल्कुल भी मत क्योंकि यहाँ अमेरिका में कोई जुगार नहीं चलता एक बार उनको अगर आप पे शक हो गया तो आपको direct deport किया जाएगा अगर आप सब को याद हो तो शारुक खान को भी एक-दो बारी interrogate कर दिया गया है यहाँ अमेरिका के अंदर अगर आप शारुक खान के fan हो जानते हो तो अगर शारुक खान को यहाँ अमेरिका के अंदर interrogate किया जा सकता है तो हम किस खेट की मूली है उनके पास तो पैसे हैं पावर है, जुगार है सब कुछ है, वो बड़े-बड़े लोगों के contact में रहते हैं तो हमें तो वो दो मिनट भी नहीं लगाएंगे वापिस डिपोर्ट करने के लिए तो इसलिए, गाईस, मैं बार-बार कह रही हूँ जो भी बोलना, सच बोलना, सच के सीवा कुछ मद भो बोलना चली, आगे बढ़ते हैं अब मैं बात करती हूँ कि अगर आपको हिंदी आती है सिरफ इंग्लिश नहीं आती तो आपको क्या करना है तो सबसे पहले जैसे ही आप आते हो इंग्रेशन ओफिसर के सामने तो आपको इंडिया से ही एक पेपर पे सब कुछ लिखवा के आना है यानि कि अगर आप इंग्लिश नहीं जानते हो तो आप वहां लिखवा लो I cannot speak English I need a Hindi to English translator तो आप जैसे ही लिखवा के लाओ के और ये दिखा देना बस पेपर आप immigration officer को वो एक Hindi translator बुला लेगा आपके लिए और जो भी details हैं आपकी यानि कि आपका नाम आप कहां यहां रुकने वाले हो अमेरिका के अंदर टिकेट्स और basic information आपका phone number या अगर आपके कोई relative है उनका phone number वो सारी basic details आपको एक पेपर पे लेके ही आना है क्योंकि आप at least वो पेपर दिखा के किसी से भी पूछ सकते हो आगे जैसे ही आप अमेरिका के अंदर आओगे या immigration officer को वो सारी details दिखा सकते हो तो यह सारी details आप पेपर पेक लेके आना अब मैं आप लोगों को tricks बताऊंगी कि आपको क्या नहीं करना है जिससे आपका interrogation ना हो ज्यादा क्योंकि आपने बहुत बार सुना होगा कि बहुत सारे लोगों ने बताया होगा आपको कि उन्हें काफी time तक questions पूछे गए in fact कई बार होता है कि immigration के बाद भी आपको एक room मिले जाके थोड़ा interrogate किया जाता है और questions पूछे जाते है तो वो क्यों होता है उसके कुछ एक reasons है exact reasons मुझे नहीं पता बट जो भी tips and tricks हैं वो मैं आप लगों के साथ share करूँगी कि वो आप avoid करो ये सारे tips and tricks अगर follow करोगे तो chances हैं कि आप interrogation तक नहीं पहुचोगे तो वो क्या है सबसे पहले तो ये है कि आपको normal रहना है जी हाँ आपको ज्यादा नर्वस नहीं हो ना आप normal रहें जो भी है सच बोले अगर आप नर्वस होगे तो उन्हें लगता है कि ये बंदा जूट बोल रहा है ऐसा कुछ उन्हें लगता है शक होता है तो आप normal रहें जो भी information आपसे पूछी जाए उसका clearly answer करें बस यहाँ वहाँ ज्यादा ना करें अगर मैं कहरी हूँ यहाँ वहाँ ज्यादा ना करें उसका क्या मतलब है जबी भी आप अमेरिका के अंदर आते हो एरपोर्ट पे immigration के लिए जाते हो तो line होती है immigration के लिए भीड होती है तो आप line में normally चलें यह नहीं कि कभी line से बाहर निकल रहे है कभी यहाँ जा रहे है वहाँ जा रहे है वो सारी चीज़े मत करें normally अराम से चुप-चाप immigration की line में चलें बहुत ज्यादा phone का इस्तेमाल ना करें क्योंकि ऐसे भी phone का इस्तेमाल मना होता है जबी भी आप immigration के पास line में जाते हो तो phone का इस्तेमाल ना करें तो यह सारी चीज़े हरकते मत करें अराम से line में रहें और जैसे जैसे line आगे बढ़ रही है वैसे आप बढ़ें तीसरा tip यह है कि जैसे ही आप land होते है airport पे immigration से जस्ट पहले भी अगर आपके पास hand baggage है तो उसे छोड़ के यहाँ वहाँ ज्यादा देर तक ना गुमें अगर आपको toilet भी जाना है तो उसे ले के ही जाएं वहाँ तक क्योंकि ऐसे कहीं भी आप छोड़ वोड के जाते हो तो उन्हें शक होता है और airport पे हर जगे camera लगे होते हैं यह बात ध्यान में रखना की camera है आप हर जगे देखे जा रहे हो तो कोशिश करें कि जो आपका bag है साथ में आपके उसे ले के जाएं जहाँ भी जाएं बहुत ज़ारा देर तक छोड़ के उसे यहाँ वहाँ ना जाएं चौथा जो टिप है गाईज वो भी बहुत इंपोर्टन टिप है वो यह है कि जब आप immigration के लिए जाते हो लाइन में रहते हो तो टोपी हाट यह ना पहने क्यों ना पहने क्योंकि cameras जो होते हैं CCTV वो उपर लगे होते हैं तो जब आप टोपी हाट पहनते हो तो उन्हें शक होता है कि यह बंदा मूँ छुपाने की कोशिश कर रहा है अपना क्योंकि उपर से जब आंगल लिया जाता है आपके चेहरे के लिए काप्चर करने के लिए तो वो ढखता है टोपी हाट से तो कोशिश करें कि आप वो ना पहने क्लियर अपना चेहरा दिखाएं उन्हें क्योंकि जैसे ही आप टोपी या हैट पहनते हो तो कहीं न कहीं आप शक के दाइरे में आते हो और जिसकी वज़े से आप से ज़्यादा सवाल पूछे जा सकते हैं तो ये रहे सारे टिफ्स दोस्तों I hope कि आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी हो मैं कोशिश करती हूँ कि जितनी ज्यादा से ज्यादा इंफर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूँ अमेरिका के बारे में जॉब से रिलेटेड सारी इंफर्मेशन आप सबके साथ शेयर करने की कोशिश करती हूँ मैं अपनी वीडियो के त्रू तो अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद हैं दोस्तों तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे क्योंकि जब आप सब्सक्राइब करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलती है तभी मैं आप सब के लिए और भी ज्यादा अच्छे अच्छे वीडियो बनाती रहती हूँ सो ये वीडियो में यही एंड करती हूँ दोस्तों मिलती हूँ आप सबसे अगले वीडियो में स्टे हापी, स्टे फिट, बाई